नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूं दोस्तों। एक छोटी सी जानकारी आपको देनी है, जो भी इंटरेस्टेड बच्चे हैं फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए कम सीटें हैं, मैकेनिकल वालों के लिए ज़्यादा है, यानी फीटर, मशीनिस्ट, टर्नर, इन ट्रेड से रिलेटेड अगर आप है तो बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी वीडियो है। बाकी इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए सीट कम है लेकिन वैकेंसी अच्छी है। खैर पूरी डिटेल से जानेंगे क्या है भर्ती और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। सो कंप्लीट लास्ट तक इस वीडियो को आप ज़रूर देखना। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह की न्यूज़ नोटिफिकेशन और अपडेट हम आपको देते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा ऐप डाउनलोड करें। ऐप में आपको प्रैक्टिस टेस्ट और कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। आइए दोस्तों भर्ती की बात करते हैं। देखिए हमेशा की तरह मैं सबसे पहले आपको डिपार्टमेंट का नाम बता दूं तो my dear department का नाम है electronics corporation of India limited, ठीक है, जो कि पीएसयू है भारत सरकार का, public sector undertaking government of India का है ये, ठीक है, जीओआई भारत सरकार का उपक्रम है, यानी सीधे केंद्र सरकार के नियम इस पर लागू होते हैं, इसलिए अच्छा डिपार्टमेंट है। आप चाहें तो फॉर्म अप्लाई इसमें ज़रूर करें। बात करें पद का नाम क्या है तो my dear post का नाम है यहाँ पर ट्रेड्समैन और कैटेगरी है बी। ट्रेड्समैन कैटेगरी बी यहाँ पर पद का नाम रखा गया है। यदि मैं पेमेंट या पे स्केल की बात करूँ तो बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का आपको पेमेंट मिलेगा, प्लस थ्री परसेंट ए जी आई। ए जी आई का मतलब है एनुअल ग्रेड इंक्रीमेंट, यानी हर वर्ष आपकी तीन परसेंट सैलरी जो है वो इम्प्रूवमेंट होता जाएगा। इस बेसिक का तीन परसेंट जो है वो सैलरी बढ़ती जाएगी। और ये नियम सिक्स्थ पे कमीशन में लागू होता था, वही वाला नियम है। सेवन्थ पे कमीशन में तो लेवल आ गया था, उसके बाद से अप्लाई कर सकते हैं। देखिए बात करूं मैं क्वालिफिकेशन के लिए तो मेन तो यही मुद्दा है यहाँ पर। अगर आप क्वालिफिकेशन को ध्यान से देखें ना तो सिंपल दो चीज़ें इन्होंने मांगी है जो कि जनरली आज तक की वैकेंसी में आप देखते आए हैं। मैंने हर बार आपको कहा है कि आजकल इसी तरह की क्वालिफिकेशन की ज़रूरत हो गई। देखो मैंने पहले ही निशान लगा दिया प्लस, यानी क्या क्या मांगा गया है तो आईटीआई प्लस एनएसी मतलब नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, यानी आपके पास वन ईयर का कहीं से अप्रेंटिसशिप किया हुआ हो तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
या फिर दूसरी अपॉर्चुनिटी इन्होंने दी है कि अगर आईटीआई है लेकिन अप्रेंटिसशिप नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन वन ईयर का एक्सपीरियंस आपको रिलेवेंट फील्ड में यानी अपने संबंधित क्षेत्र में एक वर्ष का अनुभव होना ज़रूरी है। यानी दो चीज़ें यहाँ पर हो गई कि या तो अप्रेंटिसशिप हो या एक्सपीरियंस हो, दोनों में से एक चीज़ अगर आपके पास है तो आप एलिजिबल है और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यानी योग्यता के लिए आप देखिए वर्तमान समय में, इसलिए मैं हमेशा बोलता आया हूँ कि आईटीआई करते ही पहला काम करें कि अप्रेंटिसशिप करें, और जैसे ही अप्रेंटिसशिप कंप्लीट हो जाती है तो कहीं ना कहीं जॉब करें। कम से कम आपके पास दो से तीन वर्ष का एक्सपीरियंस होना चाहिए। माय डियर, जनरली आईटीआई के बाद बड़ी भर्तियां आने में दो से तीन वर्ष का समय मिल जाता है, इसलिए कर लिया करो, अप्रेंटिसशिप ज़रूरी होता है। आ जाइए दोस्तों, अगर एज लिमिटेशन की मैं बात करूं तो 18 से 28 वर्ष यहाँ पर है और यह हमेशा अनरिजर्व कैटेगरी पर अप्लाई होता है। रिजर्व कैटेगरी जितनी भी है उनको एज पर रिजर्वेशन रिलैक्सेशन मिलेगा, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं है। ओबीसी, एससी, एसटी जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर एज पर रिलैक्सेशन एज मिल जाएगी, ठीक है, sorry as per reservation age relaxation मिल जाएगा। दोस्तों बात करूँ अगर मैं क्रूशियल डेट की तो चार जून से इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे और जो लास्ट डेट है वो 25 जून है। 4 जून 2022 से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे, यानी अभी नहीं हुए हैं तो आप तैयार हो जाइए। और 25 जून इसके लिए लास्ट डेट है। लगभग आपको 22-23 दिन का समय मिलेगा तो आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे यहाँ से। पदों के बारे में कुछ जानकारी दे दूं दोस्तों, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए केवल मात्र तीन सीटें हैं। अब जो भी बच्चे हैं इंटरेस्ट है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए है दोस्तों यहाँ पर ग्यारह सीटें। अगर मैं आपको फीटर की बात बताऊं तो फीटर वालों के लिए है बारह, और मशीनिस्ट की बात करूं तो मशीनिस्ट की है दस सीटें, और जो टर्नर आईटीआई में ट्रेड होती है उसकी है चार सीटें। ये है कुल मिलाकर सीटों का बंटवारा। तो जनरली इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चे ही हमारे साथ जुड़े हुए हैं। माय डियर, आपके लिए तीन सीटें हैं। अब देखो, अभी रिसेंटली भी मैंने दो तीन वीडियो दिए जिनमें इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए इतनी ही सीटें थी, कहीं पर तीन सीटें, कहीं पर पाँच सीटें, कहीं पर ग्यारह सीटें। माय डियर, क्रूशियल टाइम चल रहा है, वैकेंसी इसी तरीके की आ रही है। पर देखो, वो कहते हैं ना कि हमें तो सिलेक्शन के लिए एक पोस्ट चाहिए, तो आप अपने हिसाब से या माइंड सेट करके रखिए थोड़ा सा कि इन चीज़ों को हम सहन कर सकें थोड़ा, है ना। देखो एप्लीकेशन फीस, सिलेक्शन प्रोसेस, इसके बारे में कोई ऑफिशियल अपडेट इन्होंने नहीं दिया है। फाइनल एडवर्टीजमेंट हो सकता है और अलग से आएगा तो इसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो दे दूंगा। ऑफिशियल वेबसाइट आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ आप विजिट करते रहें। और ये शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट है E C I L dot co dot in है, ठीक है। और पूरा अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो career dot E C I L dot co dot in पर विजिट करें तो आपको और ज़्यादा जानकारी है जो वो वहाँ पर मिल जाएगी। Career dot E C I L dot co dot in ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहाँ से भी इनको देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के बड़ा अपडेट दोस्तों यही है। फीस के लिए अभी कोई अपडेट नहीं मिला है इसमें अपन को, और जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसकी भी अभी कोई क्राइटेरिया इन्होंने नहीं दिया है। तो सिलेक्शन प्रोसेस और उसके लिए आपको फाइनल जो नोटिफिकेशन आएगा ना उसमें अपडेट मिल जाएगी, ठीक है। बस दोस्तों ये था एक छोटा सा अपडेट जो आपके साथ शेयर करना था। देखो वैसे तो कम है वैकेंसी, मान सकते हैं कि इस तरह की चीज़ें हैं अब, लेकिन बताना इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है कि बच्चे नोटिफिकेशन भेज करके पूछते हैं कि सर इसमें एलिजिबल कौन है, क्या मैं ये फॉर्म भर दूँ सही रहेगा, इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, ये सारी चीज़ें क्या बार बार एक एक बच्चा पूछता है ना, तो इसलिए सोचते हैं कि एक छोटा सा इसका कवर अप करके वीडियो ही दे दिया जाए ताकि आप सारी चीज़ें यहाँ से देख सकें और समझ सकें, क्योंकि एक एक को रिप्लाई करना संभव नहीं है। बाकी तो ये तीन तीन चार चार पोस्टों के लिए क्या वीडियो बनाना। खैर वीडियो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों को शेयर कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। बहुत धन्यवाद।